नमस्कार, Simplified Vedic Astrology channel में आप सभी दर्शकों का बेहद स्वागत है। 29th of April 2022 में शनिदेव अपना राशि बदल के एक्वेरियस यानी कुंभ राशि में प्रवेश करने वाले हैं और अगले ढाई साल के लिए इस राशि में रहने वाले हैं। तो अगर आप लोगों का राशि या फिर लग्न अगर Pisces यानी Meen है तो शनिदेव इस पर्टिकुलर ढाई साल के टाइमिंग में आपकी लाइफ को किस तरह से प्रभावित करने वाले हैं और क्या-क्या घटनाएं शनिदेव आपके लाइफ में लेके आने वाले हैं, इसके विषय में पूरा डिटेल्स में इस Video में मैं बताने वाली हूँ। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पे कोई भी नए व्यूअर्स है और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड नोटिफिकेशन यानी बेल आइकन को ज़रूर ऑन करके रखिए ताकि जब भी मैं कोई भी नया Video बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। तो चलिए अब हम लोग आज के टॉपिक पे बात करना शुरू करते हैं। तो ये जो मैं Video बना रही हूँ वो Video, ये जो Video है वो अगर आप लोगों का राशि या फिर अगर आप लोगों का lagna अगर Pisces यानी Meen है तो आप दोनों के लिए ही जो है ये Video एप्लीकेबल है। तो Pisces राशि और lagna के लिए शनिदेव आप लोगों के ट्वेल्थ हाउस में प्रवेश करने वाले हैं और अगले ढाई साल के लिए इस घर में रहने वाले हैं। तो क्योंकि ट्वेल्थ हाउस जो है वो foreign land and foreign travels को एंड फॉरेनर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, तो इस वक्त और क्योंकि शनिदेव आपके ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड भी है जो कि आपके ट्वेल्थ हाउस को रूल करते हैं आपके हॉरोस्कोप में, तो इस वक्त अगर आपका पर्टिकुलर करंट महादशा और अंतर्दशा लॉर्ड अगर परमिशन दे रहे हैं, इंडिकेशन दे रहे हैं, तो मोस्ट डेफिनेटली इस वक्त आप लोग फॉरेन लैंड में आप लोग, अ, जा सकते हैं इस वक्त। और नहीं तो मोस्ट डेफिनेटली फॉरेन लैंड से किसी इंसान के साथ या फिर अगर आप लोग बिजनेस करते हो तो फॉरेन लैंड से कोई क्लाइंट आ सकता है, नहीं तो फॉरेन पीपल के साथ कम्युनिकेशन में आप लोग कांटेक्ट में आप लोग आ सकते हो, और नहीं तो खुद आप लोग फॉरेन लैंड में ट्रैवल कर सकते हो। पर हाँ, इस वक्त क्योंकि शनि, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस जो है वो हमारे स्पिरिचुअलिटी को भी रिप्रेजेंट करता है, हमारे हम लोग जो टाइम आइसोलेशन में हम लोग जब रहते हैं, जब अकेले में जो टाइम हम लोग स्पेंड करते हैं उस टाइम को भी रिप्रेजेंट करता है। तो इस वक्त मोस्ट डेफिनेटली दिन, दिन में कुछ एक पर्टिकुलर टाइम आपको अलोन अकेले में रह के थोड़ा सा अपने आप को, अ, रिचार्ज करने की ज़रूरत है, अदरवाइज़ ये बहुत ज़्यादा आप लोगों के लिए फ्रस्ट्रेटेड हो सकता है। साथ ही में क्योंकि ट्वेल्थ हाउस हमारे नींद को रिप्रेजेंट करता है, तो इस वक्त मोस्ट डेफिनेटली ओवर वर्क के वजह से और नहीं तो एनजाइटी के वजह से आपकी नींद में डिस्टर्बेंस आ सकता है, क्योंकि शनिदेव आपके ट्वेल्थ हाउस से अपने सेवेंथ एस्पेक्ट यानी दृष्टि से आपके सिक्स्थ हाउस में दृष्टि डाल रहे हैं, और सिक्स्थ हाउस जो है वो हमारे डेली वर्क लाइफ और हमारे डेली वर्क रूटीन को रिप्रेजेंट करते हैं यानी दर्शाते हैं। तो क्योंकि शनिदेव जिस किसी भी घर में अपना दृष्टि डालते हैं, स्पेशली शनिदेव का जो सेवेंथ एस्पेक्ट यानी दृष्टि जो है वो जिस किसी भी घर में वो डालते हैं उस घर के तरफ हम लोगों को ड्यूटीफुल, कमिटेड एंड सैक्रिफिशियल होना पड़ता है। और सिक्स्थ हाउस जो है, है वो नेचुरली हम लोगों के daily work life and work routine को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस वक्त आपको देख, आप देखेंगे कि आप लोग बहुत ही लंबे समय तक के लिए काम कर रहे हो, जिसके वजह से वो वर्क ओवरलोड के वजह से आपके नींद में डिस्टर्बेंस आ सकता है, वर्क प्रेशर के वजह से आपके मन में एनजाइटी आ सकता है, जिसके वजह से आपके नींद में डिस्टर्बेंस आ सकता है। तो मोस्ट डेफिनेटली अपने अपने धर्म के हिसाब से कोई ना कोई स्पिरिचुअल एक्टिविटी कीजिए। अगर आप लोग मतलब हिंदू है तो आप लोग हनुमान पूजा कर सकते हैं एनजाइटी को दूर करने के लिए, क्योंकि हनुमान जी जो है वो बहुत ज़्यादा करेज देते हैं हम लोगों को, तो ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है। नहीं तो आप लोग विष्णु सहस्त्रनाम आप लोग या तो खुद पढ़ सकते हैं, चैंट कर सकते हैं, ना तो आप लोग सुन सकते हैं। अदरवाइज आप लोग किसी भी धर्म के क्यों ना हो, अपने अपने धर्मों के हिसाब से जो भी स्पिरिचुअल एक्टिविटी आप लोग कर सकते हो दिन में ज़रूर उसको डेली लाइफ में आप लोग अगर इनकॉर्पोरेट करते हो तो वो आपके मेंटल हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। और इन जनरल भी, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस नेचुरली स्पिरिचुअलिटी को रिप्रेजेंट करता है और शनिदेव आपके ट्वेल्थ हाउस लॉर्ड है, तो वो नेचुरली आपको स्पिरिचुअलिटी की तरफ आप लोग, आप लोगों के मन में एक इंक्लाइनेशन लेके आएगा, एक इंटरेस्ट लेके आएगा। पर क्योंकि शनिदेव एक मेलेफिक प्लैनेट है, वो एक रियलिस्टिक प्लैनेट है, तो अगर कोई इंसान बचपन से स्पिरिचुअल नहीं है, जैसे मैं जो हूँ मैं बचपन से स्पिरिचुअल हूँ, पर बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो स्पिरिचुअल एकदम ही नहीं होते। तो Pisces यानी Meen राशि के तो सिर्फ स्पिरिचुअल लोग ही होते हैं ऐसा तो नहीं है। तो जो लोग स्पिरिचुअल है ऑलरेडी वो लोग नेचुरली स्पिरिचुअलिटी की तरफ ज़्यादा इंक्लाइनेशन उन लोगों की तरफ आएगा, उनके मन में आएगा। और जो लोग नॉर्मली स्पिरिचुअल नहीं हो, आप लोगों के लाइफ में कोई शायद स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस आ सकता है ना, तो ऐसा कुछ एक्सपीरियंस आ सकता है जिसके वजह से आप लोग म-, मतलब स्पिरिचुअलिटी की तरफ अट्रैक्टेड होंगे। तो दोनों में से कोई भी इवेंट हो सकता है। अब क्योंकि शनिदेव का स्पेशल दृष्टि होता है, जो सेवेंथ एस्पेक्ट है यानी दृष्टि है, उसके बारे में मैंने ऑलरेडी बता दिया है। पर हाँ, शनिदेव का तीन स्पेशल दृष्टि होता है। एक कि शनिदेव जिस किसी भी घर में बैठते हैं उस घर से लेके तीन नंबर घर में अपना दृष्टि डालते हैं, दूसरा स-, सात नंबर घर में अपना दृष्टि डालते हैं और दस नंबर घर में अपना दृष्टि डालते हैं। तो क्योंकि शनिदेव आपके ट्वेल्थ हाउस में है तो वो आपके सेकेंड हाउस, आपके सिक्स्थ हाउस और आपके नाइन्थ हाउस में दृष्टि डालेंगे और इन तीनों घरों को भी प्रभावित करेंगे। तो सेकेंड हाउस क्योंकि हम लोगों का जो फैमिली है उसको रिप्रेजेंट करता है, फैमिली वेल्थ, और जो पैसा हम लोग कमाते हैं वो जो हम लोग सेव करके रखते हैं उसको भी सेकेंड हाउस रिप्रेजेंट करता है। जिन लोगों का सेकेंड हाउस में थोड़ा प्रॉब्लम होता है या फिर सेकेंड हाउस लॉर्ड डैमेज होता है, उन लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है पैसा सेव करके रखने की।
तो क्योंकि शनिदेव का जो तीन नंबर दृष्टि है वो बहुत ज़्यादा कार्मिक होता है, तो यहाँ पे अगर आप लोग अपने पैसों की तरफ इतने दिन रिस्पॉन्सिबल थे तो आपको बहुत ज़्यादा पैसे मिल, मतलब इस वक्त आपको अपने पैसे सेविंग्स में उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगा। पर हाँ, जो लोग पैसों की तरफ इररिस्पॉन्सिबल हो उन लोगों को पैसा सेव करने की आदत डालना पड़ेगा, क्योंकि शनिदेव नेचुरली कुछ ना कुछ आपके लाइफ में ऐसा लेके आएंगे जिसके वजह से आपको पैसा सेव करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। शायद पैसा कमाने में प्रॉब्लम नहीं आएगा, पैसा सेव करने में प्रॉब्लम आएगा। अब वो दो तरीके का हो सकता है, क्योंकि आप लोगों के पास फॉरेन लैंड जाने के लिए या, या फिर फॉरेन लोगों के साथ बिजनेस करने के लिए एक अपॉर्चुनिटी है, काम करने के लिए एक अपॉर्चुनिटी है फॉरेन लोगों के साथ, तो हो सकता है कि आप लोग फॉरेन लैंड में जाना चाहते हैं, उसके रिगार्डिंग आपके पास खर्चा हो रहा है, तो वो इन जनरल अच्छा ही सेंस में ये खर्चा आ रहा है आपके पास, राइट। तो एक ये चीज़ हो सकता है कि अच्छे चीज़ों की वजह से शायद आप लोग कुछ, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस जो है वो हमारे लॉसेस को भी रिप्रेजेंट करता है। अब लॉसेस का मतलब ये नहीं है कि हर वक्त कोई बुरा ही चीज़ की वजह से आपका, आपका लॉस हो। हो सकता है कि आप लोग अपने बिजनेस में ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो अभी, क्योंकि आपका आपके बिजनेस में ग्रोथ आ रहा है, क्योंकि आप लोग बहुत लंबे टाइम तक काम कर रहे हो, तो उसके रिगार्डिंग आपका जो पैसा है जो अब तक आप लोगों ने सेव करके रखा था उसको आप लोग अभी खर्च कर रहे हो, क्योंकि ये टाइम है आपका, ये हो सकता है। और नहीं तो अगर आप लोग इररेस्पॉन्सिबल थे अगर अब तक, तो इस वक्त कार्मिकली आप देखेंगे कि कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा है जिसकी वजह से आपका कांस्टेंट खर्चा हो रहा है, अब उसके वजह से आपको एंजाइटी हो रहा है। तो ये दोनों चीज़ों में से कोई एक हो सकता है। ये डिपेंड करेगा आपके पर्टिकुलर कर्मा के ऊपर और आपके हॉरोस्कोप के ऊपर, और आपका करंट महादशा अंतर्दशा लॉर्ड कैसा है इसके ऊपर, और अष्टक वर्ग स्कोर के ऊपर। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोई भी ट्रांजिट अकेले में खुद से कोई भी रिजल्ट नहीं दे पाता है, वो हमेशा आपका पर्टिकुलर हॉरोस्कोप और करंट महादशा अंतर्दशा लॉर्ड और अष्टक वर्ग स्कोर के ऊपर डिपेंड करके रिजल्ट देते हैं। मैं इस वीडियो में जो भी डिटेल्स बता रही हूँ वो शनिदेव का एक नेचुरल एनर्जी है। जब वो ट्रांजिट करते हुए ट्वेल्थ हाउस में आते हैं तो वो एग्जैक्टली क्या-क्या उनका एनर्जी कैसा होता है। तो अब ये एनर्जी वाइज ये जो प्रेडिक्शंस मैं बता रही हूँ वो कितना हद तक मैच करेगा ये आपके हॉरोस्कोप के ऊपर ही डिपेंड करेगा। ओके, तो अब शनिदेव आपके अच्छा सेकेंड हाउस अभी तक पूरा नहीं हुआ है, और आपके फैमिली के साथ आपका आर्ग्यूमेंट भी हो सकता है, और इस वक्त आपके स्पीच में एक हार्शनेस आ सकता है, तो प्लीज़ अपने स्पीच के ऊपर ध्यान दीजिए। और क्योंकि शनिदेव अपने दस नंबर दृष्टि से तो आपके नाइन्थ हाउस में दृष्टि डाल रहे हैं, तो इस वक्त आपको गुरु या फिर मेंटोर मिल सक मिल सकता है, और आपको लॉन्ग डिस्टेंस किसी प्लेस में भी ट्रैवलिंग करना पड़ सकता है। और इस वक्त देखेंगे कि नाइन्थ हाउस जो भी चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं उन चीज़ों के थ्रू आपका जो कार्मा है वो रिवील होगा। स्पेशली आपके लिए नाइन्थ हाउस बहुत ज़्यादा एक्टिवेट हो जाएगा क्योंकि पाइस क्योंकि Pisces lagna के लिए जुपिटर यानी बृहस्पति जो है वो भी आपके lagna पे आ जाएंगे, तो वो भी आपके नाइन्थ हाउस की तरफ दृष्टि देंगे और शनिदेव भी आपके नाइन्थ हाउस की तरफ दृष्टि देंगे। तो ये एक डबल ट्रांजिट फिनोमेनन है जो कि आपके नाइन्थ हाउस को एक्सट्रीमली एक्टिवेट कर देगा इस वक्त। तो इस वक्त आपको गुरु या फिर मेंटोर मिल सकता है। अगर आप लोग एजुकेशनल फील्ड में हो तो हायर स्टडीज़ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा टाइमिंग है ये, ज़रूर इस टाइम को यूज़ मतलब अच्छे तरीके से यूज़ कीजिए। और अगर आप लोग कोई राइटर्स है तो इस वक्त मोस्ट डेफिनेटली ट्राई कीजिए कि अपने राइटिंग को आप लोग पब्लिश कर सके और थ्रू आपके गुरु, मेंटर, टीचर के थ्रू आपका जो कारमा है वो रिवील होगा। ओके, तो होपफुली आप लोगों को ये Video अच्छा लगा है। अगर ये Video अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो please like, share and subscribe कीजिए। And thank you so much for watching my video. आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye.